अपना क्या है इलेक्ट्रिक टेल गेट हमें इसके अंदर देखने को मिलने वाला है। जस्ट सिंपल उसको प्रेस करिएगा तो यहाँ से खुल जाएगा और इस वाले बटन को प्रेस करिएगा तो इलेक्ट्रिक टेल गेट बंद भी अपने आप हो जाएगा। सीट में क्या होता है कि हमें क्या है कि नीचे की तरफ़ थाई सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जिसकी एडजस्टमेंट आप यहाँ से कर सकते हो। देखो भाई, बढ़िया फील कराती है गाड़ी ये। मान लो कि हाई क्वालिटी वाले बंदे की ला लो, पैसे वाले बंदों की फील अच्छी खासी फील कराती है। यहाँ से पिछले वाली सीट को आप रिक्लाइन भी कर सकते हो। ये देखो, इस वाले बटन से इलेक्ट्रिक आप पिछले वाली सीट को रिक्लाइन कर सकते हो। यहाँ से आप इसको क्या है कि इसका थाई सपोर्ट यूज़ कर सकते हो, अगर देखने को मिल जाता है। लेट के मैं तो काफ़ी लंबा ट्रैवल करना चाहूँगा इस गाड़ी में भाई। वैसे मेरी पीछे बैठने की आदत नहीं है, मेरी तो सेल्फ ड्राइविंग की आदत है, बट फिर भी जब भी मौका मिलेगा तो पीछे लेटना ज़रूर जाऊँगा, चाहूँगा। थाई सपोर्ट में क्या है कि दो मेमोरी फ़ंक्शन के साथ सीट आती है। गुड बाय welcome function भी हमें इस सीट के अंदर देखने को मिल जाता है। फोल्डर पैसेंजर साइड भी हमें देखने को मिल जाता है। मेरे दोस्त अतुल के लिए ना काफ़ी बढ़िया फीचर है हमारे दोनों के लिए ना, हमें बहुत पसंद है ये वाला फीचर साइड में कप होल्डर वाला भाई, ठीक है।
More I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers.
क्या हाल चाल है आप सबका भाई? मैं विनोद सैनी स्वागत करता हूँ आप सबका मेरे चैनल कार जनता में। भाई अभी अपने सामने खड़ी है टोयोटा की Innova Hycross hybrid में टॉप एंड लाइन वेरिएंट है, जेड एक्स hybrid के अंदर आती है, पेट्रोल के भी अंदर आती है। जी जी एक्स वेरिएंट हमें पेट्रोल के अंदर देखने को मिल जाता है, लेकिन V X V X optional और Z X Z X optional variant हमें क्या है कि जो अपना hybrid के अंदर ही आता है। इस वाले वेरिएंट में हमें क्या कुछ ऑफर किया गया तो वो वाला देखते हैं हमें क्या कुछ मिलता है। थोड़े दिन पहले हमने तो Maruti invicto का भी डिटेल रिव्यू किया था, तो उसका डिटेल रिव्यू देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ पे जाके आप उसका पूरा का पूरा वीडियो भी देख सकते हो और डिफरेंस भी देख सकते हो कि दोनों में से क्या कुछ डिफरेंस हमें रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, पहले फ्रंट से जाएंगे एंड तक। अगर इसके एक्स शोरूम की बात कर ले भाई तो अट्ठारह बानवे से शुरू होता है और तीस लाख अट्ठानवे हज़ार तक एक्स शोरूम हमें Toyota Innova Hycross hybrid का पड़ने वाला है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले फ्रंट से, और तो मारुति से क्या कुछ अलग मिलता है तो उसके बारे में भी मैं आपको बताता चलो चलूँगा भाई, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले फ्रंट से। फ्रंट से बात करें ना भाई, तो यहाँ पे क्या है कि हमें क्या है कि टोयोटा का लोगो देखने को मिल जाता है भाई। थ्री सिक्सटी डिग्री के लिए कैमरा भी दे रखा है। इस वाले वेरिएंट में क्या है कि हमें क्या है कि अडास फीचर देखने को मिल जाता है, लेकिन क्या है कि मारुति ग्रैंड विटारा में हमें अडास फीचर नहीं आता। ऐसी कुछ फ्रंट ग्रिल रहने वाली है। की बात करें तो एलईडी हेडलैम्प का सेटअप हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है इस वाली Innova Hycross के अंदर, ठीक है भाई। ड्यूल फंक्शन डीआरएल देखने को मिल जाते हैं जो कि डे टाइम रनिंग का काम भी करते हैं और अपने टर्न इंडिकेटर का भी काम यहाँ पे करने वाले हैं भाई। क्रोम का इस्तेमाल किया गया है हेडलैम्प के अंदर।
फोग लैम्प देख लो भाई कहाँ पे छुपा रखे हैं, छोटे छोटे फोग लैम्प दे रखे हैं। फ्रंट वाले बम्पर से बात करें तो दो पार्किंग सेंसर भी हमें इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। पार्किंग कैमरा आ गया, पार्किंग सेंसर भी आ गए। यहाँ से बात करें तो हमें क्रोम लाइनिंग का इस्तेमाल भी फ्रंट ग्रिल के अंदर देखने को मिल जाता है। ठीक है, अगर साइड प्रोफाइल से बात करें, इसके अंदर क्या है कि हमें क्या है कि दो सौ पचपन साठ आर अट्ठारह के अलॉय व्हील का साइज़ देखने को मिलने वाला है। आगे भी डिस्क, बैक में भी डिस्क हमें देखने को मिल जाने वाला है। पहले क्या था कि थोड़ी सी प्रॉब्लम थी कि लो प्रोफाइल टायर थे, है अब भी वही सेम ही टायर आते हैं, लो प्रोफाइल ही टायर आते हैं। जब हमने इसका Owner review किया था तो उन्होंने हमें बताया था कि थोड़ा सा महसूस होता है, थोड़ा से बड़े टायर भी होने चाहिए थे इसके अंदर। ठीक है, अगर इसका Owner review भी आप देखना चाहते हो तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। साइड वाले ग्लाइडिंग एरिया की बात करें तो ब्लैक कलर के अंदर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे hybrid की बैजिंग आ जाएगी, साइड मिरर पे टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाएंगे, थ्री सिक्सटी डिग्री के लिए कैमरा भी देखने को हमें मिल जाएगा। बाकी अभी क्या है कि गाड़ी की ना बैटरी लो है, नहीं तो आपको सब कुछ ऑन ऑफ करके भी दिखाता मैं इसका। जस्ट सिंपल आप थोड़ा सा ऐसे ही समझ लेना, थोड़ा सपोर्ट करना। ठीक है, साइड में साइड मिरर वाले एरिया से बात करें तो क्रोम लाइनिंग का यूज़ किया गया है। डोर हैंडल विद क्रोम देखने को मिलने वाले हैं और पिछले वाला हैंडल भी क्रोम के अंदर देखने को मिलने वाला है। सेम ही Maruti के अंदर भी हमें ऐसा कुछ ही क्रोम डोर हैंडल वगैरह देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, अगर बैक वाले उससे बात करें, ब्लैक वाले एरिया से, तो ऐसा कुछ टेल लैम्प सेक्शन रहने वाला है। ZX hybrid की बैजिंग, टोयोटा की बैजिंग, Innova Hycross की बैजिंग, यहाँ पे क्रोम लाइन का इस्तेमाल किया गया है। एक कैमरे की प्लेसमेंट भी हमें यहाँ पे दे रखी है भाई। ठीक है, फ्रंट बैक वाले बम्पर से बात करें तो दो रिफ्लेक्टर के साथ साथ चार पार्किंग सेंसर भी हमें इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, बाकी गाड़ी देखने में काफ़ी बड़ी लगती है यार, अच्छी प्यारी गाड़ी है, ऐसा कुछ नहीं है कि नॉर्मल गाड़ी है, अच्छी खासी प्रीमियम ये गाड़ी प्रीमियम फील कराती है जब भी रोड पे चलती है, अब जब भी अंदर बैठते हो। पिछले वाले मिरर से बात करें, defogger, rain wiper, stop lamp, spoiler, shark fin antenna भी इसके अंदर हमें देखने को मिल जाएगा। रूफ रेल नहीं आती इसके अंदर भाई, हो सकता है कि एसेसरी का पार्ट हो बट रूफ रेल नहीं है। इस तरफ अपना क्या है कि फ्यूल टैंक वगैरह इसके अंदर हमें देखने को मिल जाएगा। डिपार्चर एंगल की बात करें तो अच्छा खासा डिपार्चर एंगल इसके अंदर हमें देखने को मिल जाता है। नीचे की तरफ एग्जॉस्ट का यूज़ भी किया गया है। जो अपना क्या है इलेक्ट्रिक टेल गेट हमें इसके अंदर देखने को मिलने वाला है। जस्ट सिंपल उसको प्रेस करिएगा तो यहाँ से खुल जाएगा और इस वाले बटन को प्रेस करिएगा तो इलेक्ट्रिक टेल गेट बंद भी अपने आप हो जाएगा। सेवन सीटर के अंदर आते हैं, टॉप एंड लाइन वेरिएंट है। ठीक है, और जैसी एडजस्टमेंट हो वैसी आप, आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। फाइव फोर में चाहते हो तो फोर में कर सकते हो, सिक्स में जाना चाहते हो तो सिक्स सीटर की एडजस्टमेंट या सेवन सीटर की एडजस्टमेंट भी कर सकते हो। पीछे की तरफ तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं, एक बीच वाला हेडरेस्ट यहाँ पे दे रखा है, JBL का स्पीकर देखने को मिल जाएगा, एक बूट में एक येलो लाइट भी देखने को मिल जाएगी। ठीक है, अगर पिछले वाले एरिया से बात करें, थर्ड रो में हमें क्या कुछ मिलता है तो इधर दो कप होल्डर देखने को मिल जाते हैं, इधर भी दो कप होल्डर और एक हमें क्या है कि बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिल जाता है। ऊपर की तरफ सीट बेल्ट भी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। सीट बेल्ट देख लो कहाँ पे दे रखी है भाई। ठीक है, एक लाइट का ऑप्शन भी हमें इसके अंदर देखने को मिल जाता है थर्ड रो के अंदर भी। थर्ड रो के लिए एसी वेंट की प्लेसमेंट ऊपर की तरफ हमें देखने को मिल जाती है, ऊपर वाली छत में दोनों साइड देखने को मिल जाएगी। ऊपर की तरफ ग्रैब हैंडल भी हमें इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। अब चलते हैं इसकी सेकंड रो में। सेकंड रो के अंदर देखते हैं हमें क्या कुछ मिलता है। जस्ट ये वाला बटन प्रेस करेगा तो इसका टेल लैंप क्या है कि टेल गेट है जो अपने आप ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा, आपको ज़्यादा धक्का वगैरह करने की जरूरत नहीं है भाई, ठीक है। अब चलते हैं इसकी सेकंड रो में। क्रोम डोर हैंडल देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से बात करें तो साइड मिरर के लिए एक जाली का यूज इस्तेमाल भी किया गया है सूरज वगैरह धूप वगैरह से बचने के लिए। इस वाले एरिया की और इस वाले एरिया की बात करें तो जो ब्राउन शेड में दिख रहा है तो लेदर के अंदर रहने वाला है, ये वाला सिल्वर कलर में देखने को मिल जाएगा। पावर विंडो का स्विच, क्रोम डोर हैंडल देखने को मिल जाएगा। स्पीकर की प्लेसमेंट यहाँ पे भी, और यहाँ से बात करें तो बोतल होल्डर के साथ स्पेस भी हमें इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। सीट की बात कर लेते हैं भाई, लेदर के अंदर सीट आती है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं। इस वाली सीट में क्या होता है कि हमें क्या है कि नीचे की तरफ थाई सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जिसकी एडजस्टमेंट आप यहाँ से कर सकते हो। देखो भाई, बढ़िया फील कराती है गाड़ी ये। मान लो कि हाई क्वालिटी वाले बंदे की ला लो, पैसे वाले बंदों की फील अच्छी खासी फील कराती है। यहाँ से पिछले वाली सीट को आप रिक्लाइन भी कर सकते हो। ये देखो, इस वाले बटन से इलेक्ट्रिक आप पिछले वाली सीट को रिक्लाइन कर सकते हो। यहाँ से आप इसको क्या है कि इसका थाई सपोर्ट यूज़ कर सकते हो। अगर गाड़ी में पीछे की तरफ कोई नहीं बैठा, पिछले वाली सीट पे कोई नहीं बैठा, तो अच्छा खासा आपको थाई सपोर्ट और रिक्लाइन एंगल देखने को मिल जाएगा, जिससे आप बढ़िया सी मान लो कि लॉन्ग ड्राइव कभी कितने भी किलोमीटर की लॉन्ग ड्राइव बिना थके आप इजीली कर सकते हो। मैं तो ऐसी गाड़ी में ज़रूर बैठना चाहूँगा भाई, जिसमें थाई सपोर्ट भी आता हो, पीछे की तरफ रिक्लाइन भी हो जाता हो, आराम से बंदे को दूंगा गाड़ी चलाने को और आराम से लेट के जाऊंगा। यहाँ पे दो कप होल्डर भी आते हैं, इसको जस्ट ऐसे प्रेस करेगा और ऐसे ही आपका खुल जाएगा। साइड में अलग-अलग पैसेंजर के लिए आर्म रेस्ट भी देखने को मिल जाता है। बाकी है गाड़ी ज़बरदस्त। मैंने जब इसका Owner review किया था ना, तो ओनर ने हमें बहुत सी बातें बताई थी, तो वो सब बातें अगर आप भी जानना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस वीडियो का, तो वहाँ से आप देख सकते हो। यहाँ से बात करें तो ऑटोमेटिक एसी देखने को मिल जाता है, दो सीट टाइप चार्जिंग पोर्ट भी देखने को मिल जाते हैं। दोनों सीटों में ना थाई सपोर्ट आता है भाई, ऐसा नहीं इधर इधर वाली में आता, दोनों सीटों में सेकंड रो में थाई सपोर्ट अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। लेट के मैं तो काफ़ी लंबा ट्रैवल करना चाहूँगा इस गाड़ी में भाई। वैसे मेरे पीछे बैठने की आदत नहीं है, मेरी तो सेल्फ ड्राइविंग की आदत है, बट फिर भी जब भी मौका मिलेगा तो पीछे लेटना जरूर जाऊँगा चाहूँगा। थाई सपोर्ट अच्छा खासा मिलता है, इलेक्ट्रिक थाई सपोर्ट यहाँ में इलेक्ट्रिक ही थाई सपोर्ट की सीट को आप यहाँ से खोल सकते हो, इलेक्ट्रिक ही यहाँ से इस सीट को रिक्लाइन भी आप कर सकते हो। ऐसा कुछ थर्ड रो का हमारा रिव्यू रहने वाला है। यहाँ पे एसी वेंट भी हमें दे रखे हैं, पैनोरामिक सनरूफ आता है पूरा पूरा ऊपर की तरफ, एम्बिएंट लाइटिंग भी इसके अंदर हमें देखने को मिल जाती है।
अब चलते हैं इसकी फ्रंट रो में। फ्रंट रो से जाने से पहले क्रोम डोर हैंडल देखने को मिल जाता है। साइड वाला पैनल का एरिया वही हमें देखने को मिल जाता है। लेदर के अंदर ब्राउन कलर देखने को मिल जाता है। चारों पार विंडो स्विच लॉक अनलॉक और आप इलेक्ट्रिक फोल्ड मिरर भी यहाँ से कर सकते हो। बोतल होल्डर के साथ स्पेस भी हमें अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। ठीक है, इस वाली सीट में क्या है कि दो मेमोरी फ़ंक्शन के साथ सीट आती है। गुड बाय welcome function भी हमें इस सीट के अंदर देखने को मिल जाता है। इलेक्ट्रिक एडजस्टमेंट सीट आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। जैसा चाहो वैसी सीट की एडजस्टमेंट कर लो, आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है भाई। और इस तरफ़ से बात करें तो यहाँ से आप इसका फोग लैम्प वगैरह ऑन कर सकते हो, हेडलाइट की एडजस्टमेंट कर सकते हो, टेल गेट खोल सकते हो। अगर इसके वाले की बात करें उसकी जो अपने एसी वेंट है तो क्रोम कलर का इस्तेमाल किया गया है। ये वाला एरिया जो है कि लेदर के अंदर रहने वाला है। सेम ही कप होल्डर भाई, देखो यहाँ पे ना कप होल्डर छिपा रखे हैं। बढ़िया सा फीचर है मेरे हिसाब से ना, मेरे को बहुत अच्छा फीचर लगता है Innova Hycross का या उसका Maruti invicto का कप होल्डर। ड्राइवर के कंफर्ट के लिए कप होल्डर भी हमें यहाँ पे दे रखे हैं। इंस्ट्रूमेंट स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो हमें cruise control, adaptive cruise control का भी हमें यहाँ पे कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। इस तरह से बात करें म्यूजिक कंट्रोल भी देखने को मिल जाता है। इसमें क्या है कि अडास फीचर आता है। मारुति की जो invicto है उसके अंदर हमें अडास फीचर नहीं देखने को मिलता। ऊपर की तरफ़ पैडल शिफ्टर भी दे रखे हैं, ऑटो हेडलैम्प दे रखी है और यहाँ पे हमें जो अपने रेन वाइपर की एडजस्टमेंट वगैरह हमें देखने को मिल जाती है। टिल्ट टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट स्टीयरिंग में हमें देखने को मिल जाती है। टेन इंच का हमें क्या है कि म्यूजिक इन्फोटेन देखने को मिल जाता है एंड्रॉयड एप्पल कारप्ले के साथ साथ। यहाँ से बात करें तो ऑटो एसी आता है, फ्रंट वाली सीट वेंटिलेशन के अंदर आती है, और इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन आता है। ये वाला गियर नॉब है जो प्रीमियम से फील हमें कराता है। थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरे का view, electronic parking brake with auto hold, drive mode आ जाते हैं, ईवी मोड आ जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन देखने को मिल जाता है, सी टाइप चार्जिंग पोर्ट, एक यूएसबी पोर्ट, दो कप होल्डर के साथ साथ थोड़ा स्पेस, अच्छा खासा सिल्वर कलर का यूज़ हमें किया गया है। Innova Hycross और invicto में कंपैरिजन देखना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाता है। बड़ा सा आर्म रेस्ट भी इसके अंदर हमें देखने को मिल जाता है। आर्म रेस्ट के अंदर स्पेस देख लो भाई, बहुत बढ़िया सा स्पेस दे रखा है। ठीक है, एक यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट भी दे रखा है। फ्रंट वाले डैशबोर्ड की बात करें तो ये वाला लेदर के अंदर, ऊपर की तरफ हार्ड प्लास्टिक। ग्लव बॉक्स की बात कर लें तो बड़ा सा ग्लव बॉक्स आता है, कूल्ड वाला ग्लव बॉक्स इसके अंदर हमें नहीं दिया गया भाई, कूल्ड वाला ग्लव बॉक्स नहीं आता यार। गाड़ी तो काफ़ी बड़ी है, कूल्ड ग्लव बॉक्स भी आना चाहिए था बट आता नहीं है, क्यों नहीं आता है। एक कप होल्डर पैसेंजर साइड भी हमें देखने को मिल जाता है। मेरे दोस्त अतुल के लिए ना काफ़ी बढ़िया फीचर है हमारे दोनों के लिए ना, हमें बहुत पसंद है ये वाला फीचर साइड में कप होल्डर वाला भाई। ठीक है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसका वही बीच वाली स्क्रीन क्या है कि डिजिटल रहने वाली है, कूल हीट का फंक्शन आ जाने वाला है। इस तरफ अपना क्या है कि जो बाकी जो फ़ंक्शन वगैरह है, इस तरफ़ हमें शो करने वाला है। JBL के यहाँ पे ट्यूटर भी देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। JBL की ब्रांडिंग भी देख रखी है, दोनों तरफ़ JBL की ब्रांडिंग भी देखी है। मिरर की बात करें तो डे नाइट IRVM मिलने वाला है। यहाँ पे अपने सनरूफ के कंट्रोल भी देखने को मिल जाएंगे, लाइट की एडजस्टमेंट भी हमें यहाँ पे दे रखी है। जैसे चाहो कैबिन लाइट की, यहाँ से आप कैबिन लाइट ऑन ऑफ कर सकते हो। साइड मिरर की बात करें, वो सॉरी सनवाइज़र की, तो यहाँ पे हमें क्या है कि विद मिरर और विद लाइट दे रखी है। पैसेंजर साइड भी विद मिरर और विद लाइट हमें क्या जो हो गया है कि अपने ये सनवाइज़र देखने को मिल जाते हैं। अगर इंजन की बात करना है भाई तो तो 2.0 लीटर का इंजन हमें इसके अंदर दिया गया है। अब क्या है कि इसके अंदर क्या है, गाड़ी के अंदर क्या है कि अडास फीचर आता है। तो यहाँ से जब भी आपके साइड से कोई गाड़ी पास करने वाली है ना, तो यहाँ पे गाड़ी क्या है कि आपको अलर्ट देने वाली है कि आपके साइड से कोई गाड़ी पास कर रही है। तो अडास फीचर आता है। अडास में काफ़ी कुछ सेफ्टी फीचर अपने को देखने को मिल जाते हैं। लेन कीप असिस्ट वाला, लेन डिपार्चर एंगल वगैरह, या वो पीछे से जब भी आप पार्किंग से निकाल रहे हो कि पीछे गाड़ी वगैरह तो नहीं है, तो ऐसे कुछ काफ़ी कनेक्टेड फीचर अडास के अंदर हमें देखने को मिल जाते हैं भाई। बाकी वीडियो कैसी लगी तो कमेंट करके जरूर बताना भाई, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना भाई कार जनता को। Thank you.